दोस्तु आज हम आप बताएंगे जो की ए क्ल अर पानी का मात्रा यहां पर उम्मिदा हुआ है क्लीनिंग कर नहीं क्लीनिग छे यहां पर एक्ल पाद 2 लि tenía जाता है एक लिटर एकी Лिटर निए क्लीनिंग पानी रोग मत्रों सGreg को अदि हाए है और ये मेरा ये चुपक फुलिंग वायल होती, देखी अभी केमिकल से पुरा साफ रहा है, जितना भी दोस्ट पर्टिकल गंधा बहुत हो गया था, इसी को काफ किया जाना है, ये देखी इसे मेरा बहुत जादा डॉस्ट है, इसके बाद ये मेरा इंडी राफ्ट कावड है, ये एक कुलिंग तावड है, लिए तेखी कया में टावड है, ये मेरा सेटेइफन कुलिंग तावड है, रह दोख दो सिनल लागा रहा हय, चिनलर प्लाट जो की ये डेरत अता है, ये ये देर्स हो टंका है। प्लोट वालवर यहाँ पानी, निसमें कमी होता हि, यहाँ पर डोी पर टिप लोट कुछ होता हि, कि यह स्टाइट से कुछ बाहर निकलता है 20 पर सेंट तब माल लेजिए और यहां पर दिखा देर वह वाइट वाला जो पाइप लाइन दिख रहा है वह उपर डायरेक्ट गया हुआ है और वह डायरेक्ट नूचल के तुरू यहां पर स्प्रे हो रहा है और इसमें यह नीच से देख रहा है यहां से बर्सान की तरफ पानी गिरता रहा है यह मेरा कुरूंट और यह मेरा जो कंडेंसर से होट वाटर आता है यहां से वाइट से और यहां से जो ठंटा हो जाता है यह नीचे से जो लाइन देख रहा है बुलू कलर का यह मेरा कंडेंसर में जाता है और यहां पर कुलिंग टावड में पानी को खंडा किया जाता है जो बर्म हो जाता है इतरा से मेरा कुलिंग टावड का काम है कंडेंसर से आई हुए होट वाटर को खंडा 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 अबिकाल टेंपेरिटर में आवियंट बडिन अधाद यहां पर कुलिंग टावड कारेंज जो होता है इसी को इनलेट और आउट लेट पानी का एफ दोनों का डिप्रेंस्ट से प्लिंग टावड का रेंज निकाला जाता है और ऑपस निकालने के लिए एक पुलिंग टाउड से आउटलेट जो यहां का वेड्वर टम्करेचर है उसका दोनों का डिफ्रेंस दे आफ्रोच निकाला जाता है और इसका एफिसेंसी होता है, रेंज बाइ, रेंज प्लस, एफिस दूने, अगर पुलिंग टावड का विसेंस नहीं है, पुलिंग टावड का एफिसेंसी, अवाई अच्छ सी 90% होना चाहिए, तो बेस्ट माना जाता है, इस तरह से होता है, ये मेरा इंडी फ्राफ पुलि पुलिंग पुलिए आखिस थे होता है